गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम सभी अध्याय नौ, जिसका नाम है एक माँ की बेबसी, उसके प्रश्न उत्तर करेंगे। तो पहला प्रश्न हमारा है, रतन किस स्थान से निकलकर आता था? अर्थात रतन कहाँ से आता था? जब बच्चे खेलते थे तो रतन कहाँ से आता था? तो इसका उत्तर है, रतन अदृश्य पड़ोस से निकलकर आता था। अदृश्य का मतलब होता है जिसके बारे में हमें ना पता हो, जिसे नहीं जानते या नहीं दिखाई देता। तो कवि ने उसे अदृश्य क्यों कहा था? क्यों इसलिए कहा था क्योंकि रतन बोल नहीं सकता था, तो इस वजह से किसी को पता ही नहीं था कि रतन कहाँ से आता है। प्रश्न दो, रतन दूसरे बच्चों से अलग किस प्रकार था? इसका उत्तर आएगा, रतन दूसरे बच्चों से अलग था क्योंकि रतन बोल नहीं सकता था। क्यों था? क्योंकि वह बोल नहीं सकता था। प्रश्न तीन, उसकी आँखों में क्या दिखाई देता था? इसका उत्तर आएगा, रतन की आँखों में उसके अंदर की छटपटाहटें दिखाई देती थी। मतलब कि वह कुछ बोलने चाह रहा है, वह कुछ कहना चाह रहा, अपनी कोई थिंकिंग है वो दूसरे से शेयर करना चाह रहा, बट ऐसा नहीं कर पा रहा, तो उसके अंदर की जो छटपटाहटें हैं वो उसकी आँखों में दिखाई देती हैं। प्रश्न चार, रतन की माँ की आँखों में बेबसी क्यों दिखाई देती है? जो रतन की माँ की आँखों में बेबसी क्यों दिखाई देती है? इसका उत्तर आएगा, रतन की माँ की आँखों में अपने बच्चे के ना बोल पाने की बेबसी दिखाई देती है। मतलब जो रतन की माँ है तो वो बहुत क्यों परेशान रहती थी? इस वजह से कि उसका जो बच्चा है वो बोल नहीं पाता है। अब निम्नलिखित प्रश्नों के एक शब्द में उत्तर दीजिए। अभी आपने जो उत्तर दिया था वो दो लाइन, तीन लाइन या एक लाइन में था, बट ये क्या है, आपको एक शब्द में ही उत्तर देना है। जैसे कि प्रश्न एक, रतन कहाँ से आता था? तो इसका उत्तर आएगा अदृश्य पड़ोस से। नंबर दो, रतन बच्चों के लिए कैसा था? तो इसका उत्तर आएगा अजूबा। प्रश्न तीन, रतन की आँखों में क्या छुपा था? इसका उत्तर है भय छुपा था रतन की आँखों में। प्रश्न चार, रतन की माँ की आँखों में क्या झलकता था? तो रतन की माँ की आँखों में बेबसी। तो इसका जब एक शब्द में उत्तर पूछ रहा है तो हमें उसका उत्तर भी एक शब्द में ही देना है। धन्यवाद।